हेलो दोस्तों, नमस्ते। देखिए, सर्दियों के मौसम में मछली खाने का मज़ा ही अलग होता है। आज मसालेदार फ्राई मछली बनेगी, बहुत ही टेस्टी आता है खाने में। चलिए देखते हैं इसमें हम लोग क्या क्या मसाला डालते हैं फ्राई करने में। दोस्तों, video को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। video को लास्ट तक ज़रूर देखिए। देखिए, हमने इसमें मछली के लिए सरसों, अदरक, लहसुन, मिर्चा का पेस्ट बना लिए हैं। देख लीजिए, मिक्सी जार में पीस लिए हैं। अब इसमें हम कुछ मसाला ऐड करेंगे। यह है हमारा हल्दी पाउडर, एक चम्मच ऐड कर देते हैं। यह है हमारा भुना हुआ जीरा पाउडर, एक चम्मच। ये है हमारा धनिया पाउडर, एक चम्मच। और चिकन मसाला है, एक चम्मच। जो लोग मछली खाते हैं वो लोग इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा, क्योंकि ये तो बहुत ही टेस्टी आती है फ्राई मछली। ये हमारा गरम मसाला है, आधा चम्मच। इसको हम हाथों से मिक्स कर देते हैं अच्छे से। ये मछली बना रहे हैं हमारे हस्बैंड जी, आज हम नहीं बना रहे हैं क्योंकि इनके हाथों का मछली तो बहुत ही टेस्टी आता है। ये देखिए, एक चम्मच स्वाद के अनुसार नमक डाल दिए हैं। सभी को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। मछली के ऊपर अब मिक्स करके इसको लेप लगाएँगे। इस तरह से बना के खा के बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कैसे लगा, टेस्टी आया कि नहीं आया। देखिए कैसे अच्छे से लेप लगा रहे हैं सभी पे, सभी मछली पे। ऐसे सभी मछली पे लेप लगा लेंगे। और सर्दी में मछली खाने का तो मज़ा ही अलग है, जो लोग खाते हैं उन लोग तो जानते ही होंगे। सर्दी आ गई है, मछली बनाइए, खाइए, मस्त से इंजॉय करिए। और video को हमारे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लास्ट तक देखिए। ये देखिए, ऐसे सभी मछली में लगा देंगे। फिर इसके बाद हम इसको फ्राई करेंगे, फिर खाएंगे, पार्टी मनाएंगे। ये देखिए, ये देखिए मछली रेडी हो गई मसालादार। इधर कढ़ाई रख दिए हैं, इसमें चार बड़ा चम्मच तेल डाल दिए हैं। तेल गरम हो गया है, इसमें अब मछली डाल देते हैं। मछली को बीच बीच में डाल दिए हैं और थोड़ा देर सेक जाने के बाद बीच बीच में पलटते रहेंगे इसको, पलट पलट के सेकेंगे।
लो फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे नहीं नहीं तो ये जल जाएगा और अंदर अच्छा से नहीं पकेगा। देखिए कितना अच्छा सिक गया है। लो फ्लेम पे हमने सेका है इसको। अब इसको निकाल लेते हैं क्योंकि ये पक गया है। सभी को ऐसे निकाल लेते हैं, सभी मछलियाँ ऐसे तल लेते हैं लो फ्लेम पे। देखिए कितनी अच्छी लग रही है, बन के रेडी है। अब बस नींबू निचोड़ के इसमें बस खाना है। मछली खाने की बहुत जल्दी है मुझे। अब चलते हैं जल्दी से नींबू निचोड़ के खाना शुरू करते हैं क्योंकि ये बहुत ही टेस्टी आता है, मुँह में पानी आ रहे हैं। अब मुझसे रहा नहीं जा रहा है, अब तो मैं इसको खाने जा रहे हैं। लो दोस्तों, आप लोग भी खाइए, देखिए कितना अच्छा पका है ये।